दोस्तों, आज मैं आप लोगों द्वारा हमारे Telegram channel पर पूछे गए अधिक से अधिक सवालों के जवाब देने का प्रयास करूंगा। तो बिना देर किए प्रारंभ करते हैं और आते हैं पहले सवाल के ऊपर। इन्होंने पूछा है कि पेशाब में जलन बनी रहती है, पेशाब बार बार आता है, यूरिन रूटीन टेस्ट और किडनी फंक्शन टेस्ट के साथ साथ शुगर, ये तीनों ही रिपोर्ट नॉर्मल आती है। तो देखिए, ऐसे में संभावना ये भी हो सकती है कि किसी प्रकार की सूजन आपके मूत्र मार्ग में बनी रहती हो, तो ऐसे में आप चंदनासव, गोक्षुरादि गूगल और त्रिफला गूगल का प्रयोग कर सकते हैं। बाकी इनको लेकर मेरी सलाह ये भी रहेगी कि किसी यूरोलॉजिस्ट के पास जाकर अपनी समस्या के पीछे मौजूद कारण का पहले पता लगाने का प्रयास अवश्य करें। चलिए अब आते हैं अगले सवाल के ऊपर। इन्होंने पूछा है कि शीघ्र पतन का गारंटीड इलाज कुछ है? तो सर, इलाज तो अवश्य है, पर किसी बीमारी को लेकर गारंटी केवल दो ही लोग दे सकते हैं। पहला ईश्वर, जो मैं हूँ नहीं, और दूसरा ठग, जो मैं बनना नहीं चाहता। बाकी उन्नीस सौ चौवन का drug and magic remedy act को भी एक बार अवश्य पढ़ लेना चाहिए। चलिए अब आते हैं अगले सवाल के ऊपर। इन्होंने कहा है कि थोड़ा सा तनाव आते ही चिपचिपा पानी निकलने लग जाता है और इसी के चलते शायद शीघ्र पतन की समस्या है। तो दो चीज़ें मैं कहना चाहूँगा। पहला, अपना पेट साफ रखिए और दूसरा, ऊंझा कंपनी की मेहान तकवटी। जी हाँ, केवल ऊंझा कंपनी की मेहान तकवटी, और बाकी अगर कोई नॉनवेज खाता हो तो हब्बे निषाद का भी प्रयोग किया जा सकता है। अगला सवाल है, इन्होंने पूछा है सिद्ध मकरध्वज, मकरध्वज गुटिका, मकरध्वज वटी और मकरध्वज स्पेशल गोल्ड, इन सब में क्या डिफरेंस है? इसके बारे में मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया था, आप नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक देख सकते हैं। वहां जाकर आप वो विस्तृत वीडियो देखिए। ना केवल इन सब के बीच में अंतर का आपको पता लगेगा, बल्कि मकरध्वज के बारे में और अधिक विस्तृत जानकारी आपको मिल पाएगी। अगला सवाल है, इन्होंने पूछा है टेस्टोस्टेरोन का स्तर किस प्रकार बढ़ाया जा सकता है? तो देखिए, टेस्टोस्टेरोन को बढ़ाने के लिए आपको दो तीन चीज़ों का अवश्य ध्यान रखना होगा। पहला, आपके शरीर में विटामिन डी का स्तर ठीक ठाक बना रहना चाहिए। दूसरा, जिंक आपको अपने भोजन से भरपूर मात्रा में मिलता रहे, ये बात भी आपको सुनिश्चित करनी होगी। और तीसरा, आप रेगुलर जिम जाइए, रेगुलर वर्कआउट कीजिए, खास तौर पर पैरों की। और जहाँ तक बात है दवाइयों की, तो आपकी एज को, इन्होंने अपनी 35 साल के करीब एज बताई है, तो आपकी एज को देखते हुए दो तरह की दवाइयाँ मैं प्रयोग करने की सलाह दूंगा। पहली दवाइयाँ जो डायरेक्ट तौर पर टेस्टोस्टेरोन को बढ़ाने में सहायता करती है, जैसे जोहर खसिया और वसंत कुसुमाकर रस आदि। और दूसरी ऐसी दवाइयाँ जो कामेच्छा को बढ़ाने का, उत्तेजना को बढ़ाने का कार्य करे, लिंग में तनाव अच्छे से लेकर आने में सहायता करे, क्योंकि ऐसा करने पर तनाव अच्छा आएगा और अधिक बार आएगा। और जब जब हमारे लिंग में तनाव आता है तो प्राकृतिक तौर पर टेस्टोस्टेरोन का स्तर उस समय अधिक होता है सामान्य अवस्था की अपेक्षा।
तो ऐसे में प्राकृतिक तौर पर टेस्टोस्टेरोन को बढ़ाने में ये भी सहायता करता है। अगला सवाल है, इन्होंने पूछा है unable to stop addiction of masturbation. तो देखिए, कोई भी दवा आपका हाथ तो पकड़ने से रही, बाकी अति काम उत्तेजना को अवश्य शांत किया जा सकता है। धनिया पाउडर, सौंफ और मिश्री, इन तीनों को आप बराबर मात्रा में मिलाकर रख लीजिए। तकरीबन तीन चार ग्राम की मात्रा में सुबह शाम ठंडे पानी के साथ इसका प्रयोग किया जाए तो निश्चित तौर पर अति काम उत्तेजना शांत होती हुई दिखाई दे सकती है। साथ ही साथ डाबर कंपनी का स्ट्रेसकॉम कैप्सूल, जिसमें अश्वगंधा एक्सट्रैक्ट का प्रयोग किया जाता है, उसका भी प्रयोग करना चाहिए। इससे उत्तेजना नहीं बढ़ेगी बल्कि मन शांत होगा। और चलिए ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते हैं, अब आते हैं अगले सवाल के ऊपर। इन्होंने पूछा है कि पेट और लीवर ताकतवर मजबूत बनाने के लिए कोई औषधि बताइए जिससे हम कुछ भी खाएं वो हजम हो जाए। तो पुनर्नवारिष्ट, द्राक्षासव और कुमारियासव, इन तीनों का अलग अलग या साथ में प्रयोग आवश्यकता के अनुरूप किया जा सकता है, पर ध्यान रखें एक बार में बहुत अधिक मात्रा में इन सब को लेने पर घबराहट, बेचैनी, चक्कर आने जैसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है, तो थोड़ी मात्रा के साथ प्रारंभ करें। अब आते हैं अगले सवाल के ऊपर। इन्होंने पूछा है कि सर बहुत बार ऐसा लगता है कि चक्कर आ रहे हैं, गिर जाऊंगा और सर भी दुखता रहता है। तो इनको मैं यही सलाह दूंगा कि एक बार आँखों के डॉक्टर के पास जाइए और एक बार ईएनटी डॉक्टर के पास आप जाइए और अपने कानों की भी आप जांच करवा लीजिए। साथ ही साथ ब्लड प्रेशर का भी आप जांचें अवश्य करवाइए। जहाँ तक बात है औषधियों की, तो ऐसी अवस्था में शंखपुष्पी सिरप का प्रयोग किया जा सकता है, सांडू कंपनी की स्ट्रेसान दवा का प्रयोग किया जा सकता है, पतंजलि माफ़ी चाहूँगा दिव्य कंपनी की मेधावटी का प्रयोग किया जा सकता है, पर ये जांचें बहुत आवश्यक है, उनको आप बिल्कुल भी इग्नोर मत कीजिएगा। अब आते हैं आखिरी सवाल के ऊपर, और ये सवाल किसी एक ने नहीं बहुत से लोगों ने पूछा है, और वो है प्रीमैच्योर इजैकुलेशन किस प्रकार ठीक किया जाए। तो दोस्तों इस समस्या के ऊपर एक बहुत ही अधिक विस्तृत वीडियो मैं पहले बना चुका हूं, अगर आपने नहीं देखा है तो उसे ज़रूर देख लीजिएगा। बाकी मैं आपको एक साफ-साफ शब्दों में एक बात कहना चाहूँगा, आप हो सकता है आप लोगों को पसंद ना आए, पर सच्चाई यही है कि प्रीमैच्योर इजैकुलेशन के लिए कोई भी एक सीधी साधी दवा नहीं है। जब तक आप प्रीमैच्योर इजैकुलेशन के पीछे मौजूद कारण को नहीं समझेंगे तब तक इस समस्या से छुटकारा प्राप्त हो ही नहीं सकता। कारण जैसे अति संवेदनशीलता, जैसे वीर्य का अत्यधिक पतलापन, जैसे मसल्स वीकनेस, जैसे नर्व डैमेज, जैसे ओबेसिटी, जैसे शुगर, जैसे हाई ब्लड प्रेशर, जैसे किडनी रिलेटेड इश्यू, या फिर किसी प्रकार का इन्फेक्शन, सूजन का होना, और भी अनगिनत बहुत से कारण हो सकते हैं। अब भी आपके कुछ सवाल हो तो मुझे नीचे कमेंट्स में बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में।